दोनों ने बात कर ली और अच्छी बात की है लेकिन Virat Kohli कभी टी ट्वेंटी का बेहतरीन प्लेयर नहीं रहा।
जी। ठीक है।
एवरेज अच्छा है स्ट्राइक रेट हम आपको मुवाजना करते हैं स्मिथ के साथ करते हैं विलियमसन करते हैं बाबर आजम करते हैं रूट करते हैं ये दुनिया के टॉप प्लेयर्स हैं।
तो दोस्तों ये छोटा सा क्लिप आपने देखा राशिद लतीफ़ का, ये क्लिप है, आपको बता दूं ये जब इंडिया पाकिस्तान का पहला मैच होने वाला था उससे पहले जो प्री मैच एनालिसिस हो रहा था उसका क्लिप है। और राशिद लतीफ़ को शायद आज जवाब मिल गया होगा। उस दिन भी मैंने वीडियो अपलोड करके बताया था कि Virat Kohli अगर टी ट्वेंटी के बैट्समैन नहीं है तो फिर तो उस हिसाब से बाबर आजम तो बिल्कुल खेलना ही नहीं बनता उनका, रिजवान का भी खेलना नहीं बनता। मतलब ऑब्वियसली बाबर आजम रिजवान दोनों टी ट्वेंटी के प्लेयर हैं और विराट भी टी ट्वेंटी के प्लेयर हैं, लेकिन Virat Kohli का फॉर्म कुछ दिनों से आपको पता है, कुछ दिनों से क्या तीन साल से उन्होंने century नहीं मारी थी, फॉर्म उनका ऊपर नीचे हो रहा था लेकिन वो रन बना रहे थे। और आज जिस तरीके से उन्होंने खेला है, मुझ-, मुझे ये एशिया कप से टीम इंडिया के बाहर होने का बिल्कुल भी गम नहीं है। ऑब्वियसली क्लोज गेम थे, इंडिया ने जो टीम सेलेक्ट की थी, जो स्पेशली बॉलर सेलेक्ट किए थे, वो काफ़ी मतलब आप समझ सकते हो यार, बहुत मतलब इनएक्सपीरियंस टीम थी यार। अर्शदीप, आवेश खान दोनों बॉलर अच्छे नहीं थे। मतलब अर्शदीप ने बहुत अच्छी बॉलिंग की डेफिनेटली, लेकिन हमें एक और एक्सपीरियंस्ड बॉलर ले जाना चाहिए था। आप मोहम्मद शमी को रख सक-, रख सकते थे, या तो आप नटराजन को रख सकते थे जिनको आपने ट्राई किया, दीपक चहर को रख सकते थे, पहले से ही रख सकते थे, और उसके साथ साथ आप रख सकते थे उमेश यादव को भी रखने में कोई बुराई नहीं थी क्योंकि वो एक्सपीरियंस्ड बॉलर थे। हालांकि अब टीम इंडिया पता है आपको फोकस क्या कर रही है, जो upcoming T twenty world cup है उसको लेकर टीम सेलेक्ट कर रही है, लेकिन उसका खामियाजा तो हम भुगत चुके हैं। लेकिन जो दो मैच इंडिया हारी है आपने देखा होगा, उसमें बेसिकली वजह थी हारने की भुवनेश्वर कुमार। भुवनेश्वर कुमार का आपने देखा होगा सेकंड लास्ट ओवर था, उसमें मतलब रन ज़्यादा पड़े और उस वजह से मेरे हिसाब से टीम हारी है। अर्शदीप बेचारे ने तो वो कैच छोड़ा, उसके अलावा उसने तो कुछ गलत किया नहीं। वो डेट, डेट ओवर में बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहा है, अगर आपने देखा हो तो बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहा है सरदार जी। और अर्शदीप का वो कैच अगर निकाल दे तो बाकी तो उसने कुछ गलत किया नहीं है। और रही बात, मुझे थोड़ा सा टीम सिलेक्शन का समझ में नहीं आ रहा। आप पूरे पिछले टी ट्वेंटी सीरीज़ में डीके को खिला रहे हो और एकदम से आप हुड्डा को ला रहे हो। मैं राहुल द्रविड़ का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, लेकिन मुझे उनका कोचिंग स्टाइल सीनियर्स प्लेयर के साथ उतना अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि वो एक हेडमास्टर की तरह कोचिंग शायद देते हैं, जैसे कि कुंबले देते हों। तो इस वजह से मुझे ऐसा कभी लगता है कि वो जो बॉन्डिंग रवि शास्त्री, रवि शास्त्री आप देखते थे ना कितना कूल कोच थे उनके, मतलब उनके टर्म में आपने देखा होगा कि इंडिया सेमीफाइनल हारी थी 2019 का। बाकी अगर आप उनके टर्म में देखें तो इंडिया का परफॉर्मेंस पीक पे था, पीक पे था, मतलब हर जगह इंडिया अच्छा खेल रही थी, सब जगह अच्छा खेल रही थी। 2019 का सेमीफाइनल अगर आप निकाल दें, उसके अलावा हमने ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराया, हर जगह अच्छा खेला। अभी राहुल द्रविड़ के साथ ऐसा सीन है कि राहुल द्रविड़ मुझे पर्सनली बहुत फेवरेट प्लेयर है मेरे, बहुत, मुझे सचिन से ज़्यादा उनकी अच्छी बैटिंग देखने में लगती थी, बट एज अ कोच मुझे ऐसा लगता है कि वो जूनियर लेवल में तो बहुत बहुत अच्छे कोच हो सकते हैं, बट सीनियर इन मतलब ये when it comes to seniors आप समझ सकते हो यार थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, क्योंकि राहुल द्रविड़ पावरफुल कोच होंगे ऑब्वियसली, क्योंकि अभी की जनरेशन के कोच हैं, अगर आप ऊपर से सौरव गांगुली को देखें, राहुल द्रविड़ को देखें, तो इनकी टीम में चलेगी। रवि शास्त्री के साथ ऐसा सीन होगा कि virat Kohli जैसा बोलेंगे तो रवि शास्त्री शायद वैसा मानते होंगे। मैं ये पूरी तरह से अपनी तरीके से बात कर रहा हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि राहुल द्रविड़ के साथ कुछ ऐसा जम नहीं रहा है। अब आपको क्या कहना है इस टॉपिक के बारे में, प्लीज़ कॉमेंट में अपनी राय दीजिएगा, क्योंकि आप एम एस धोनी का स्टाइल देखिए। एम एस धोनी का ऐसा सीन रहता था कि अगर वो एक टीम खिलाता था ना तो वो लास्ट तक वही टीम खेलती थी, मतलब पांच मैच में भी वही टीम खेलती थी अनटिल अनलेस कोई प्लेयर इंजर्ड नहीं होता है तो। लेकिन यहाँ पे हो क्या रहा है, हर आप देख सकते हो यार टीम इंडिया का पिछले एक साल या डेढ़ साल में कितने कैप्टन्स चेंज हुए, कितने ज़्यादा चेंजेस है। तो ऐसे में फिर टीम मुझे समझ में नहीं आता कैसे बनेगी। अब डीके का कोई फॉल्ट ही नहीं था, डीके को रहना चाहिए था। हुड्डा जो काम डीके कर रहे थे आयरलैंड में, इंग्लैंड में, वेस्ट इंडीज़ में, डीके की जगह हुड्डा को खिला दिया, हुड्डा से बॉलिंग नहीं कराई। अब कुछ समझ में नहीं आ रहा सीन क्या था। आप समझ सकते हो यार दोस्तों मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अब रही बात राशिद लतीफ़ की, तो राशिद लतीफ़ को आज बहुत अच्छा आंसर दे दिया है virat Kohli ने। virat Kohli ने 61 बॉल पर 122 रन बनाए हैं। और virat Kohli का आप एक्सेलरेशन देखिएगा किस तरीके से था, 31 बॉल पे तकरीबन 50 रन बनाए थे। उसके बाद आप देखिए कि उन्होंने किस तरीके से century पूरी की है। और virat Kohli को बाहर करने, कई लोग तो ऐसी बात कर रहे हैं virat Kohli टी ट्वेंटी का प्लेयर ही नहीं है। यार भाई virat Kohli फॉर्म में नहीं था, लेकिन फॉर्म में आ गया ना। अब देखिएगा आप उसका फॉर्म कैसे century मारता है वो, आप देखिएगा। ऑस्ट्रेलिया में वर्ल्ड कप है, ऑस्ट्रेलिया में virat Kohli का फॉर्म आपने देखा होगा। ऑस्ट्रेलिया में भारत को कौन सा पेसर चुनना है आपको पता है। मेरे हिसाब से भुवनेश्वर और दीपक चहर। भुवनेश्वर ने भी आज अच्छी बॉलिंग की है। भुवनेश्वर ने पाँच रन देकर, मैं अभी का लाइव स्कोर बता रहा हूँ, पाँच रन देकर पाँच विकेट देकर चार रन, चार रन देकर पाँच विकेट लिए। मतलब बोलने में भी अजीब सा लग रहा है कि यार चार रन दिए और पाँच विकेट ले लिए, इतनी अच्छी बॉलिंग की है। हालांकि टी ट्वेंटी मैच जो भारत हारा है काफ़ी क्लोज गेम हारा है, थोड़ा सा ही मार्जिन से हारा है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि हमारी टीम ख़राब है। मैंने राहुल द्रविड़ का ये स्टेटमेंट सुना था आज, तो इसका ये मतलब नहीं कि हमारी टीम ख़राब है यार, हमारी प्रिपरेशन ख़राब है। आप समझ सकते हो टीम हमारी अच्छी है, हमारी प्रिपरेशन भी अच्छी है, बट थोड़ा सा लक मैटर हमारे साथ नहीं किया और हो गया हमारे साथ ऐसा सीन। अब हार्दिक पांड्या भी बहुत अच्छे थे, लेकिन उन्होंने पहले मैच के बाद बाकी मैच में आपने देखा उनका क्या हाल हुआ। जडेजा जो अच्छा खेले वो इंजर्ड होके बाहर हो गए। तो अब मुझे जडेजा का ऐसा सीन है, मैंने उनका इंस्टा पे फ़ोटो देखा, लगता नहीं कि वो वर्ल्ड कप तक फिट हो पाएंगे। अगले महीने वर्ल्ड कप है, तो अब कुछ हमें देखना।